रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि दीपावली पाँच दिवसीय पर्व होता है, जो कि धनतेरस से शुरू होता है और भाई दूज पर इसका समापन होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 2 नवंबर यानी कि कल धनतेरस से यह पर्व शुरू होगा और इसका समापन 6 नवंबर को होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धनतेरस के दिन खरीदारी का भी विशेष और बड़ा महत्व होता है। दोस्तों, बता दें कि खास बात यह है कि इस बार धनतेरस पर खरीदारी और पूजा अर्चना के लिए कई सारे शुभ और विशेष फल देने वाले मुहूर्त बन रहे हैं। कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि मंगलवार 2 नवंबर को धनतेरस व 4 नवंबर को दिवाली मनाई जाएगी। धनतेरस के दिन धन के देवता कुबेर, माता लक्ष्मी के साथ आयुर्वेद के देवता धन्वंतरी की पूजा का विधि विधान से की जाएगी। धनतेरस इस बार मंगलवार को है और दोस्तों, यह पर्व हर साल कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। बता दें कि इस दिन से पाँच दिवसीय दिवाली के त्यौहार की शुरुआत हो जाती है। त्रयोदशी तिथि के दिन ही भगवान धन्वंतरी का जन्म हुआ था, इसीलिए इस पर्व को धनतेरस कहा जाता है। दोस्तों, इस दिन भगवान धन्वंतरी के साथ माता लक्ष्मी की पूजा भी की जाती है। भगवान धन्वंतरी जब प्रकट हुए थे तब उनके हाथों में अमृत से भरा कलश था, इसीलिए इस दिन बर्तन खरीदने की परंपरा चली आ रही है। दोस्तों, बता दें कि इस दिन झाड़ू की खरीदारी करने से दरिद्रता का नाश होता है, साथ ही समृद्धि आती है। तिल के तेल का दीपक घर के बाहर दक्षिण मुख रखने से काल संकट, रोग, शोक, भय, दुर्घटना, अकाल मृत्यु से बचाव होता है। तो खास बात यह है कि इस बार धनतेरस पर ग्रह गोचरों का शुभ संयोग बनने के कारण इस पूरे दिन खरीदारी आप कर सकती हैं। धनतेरस के दिन बता दें कि इस बार त्रिपुष्कर योग बन रहा है, जिसे कि धन योग या फिर अरबपति योग भी कहते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योग में जो भी कार्य करते हैं उसका त्रिगुना फल हमें प्राप्त होता है। धन का निवेश करने से इस दिन तीन गुना लाभ हो सकता है। शेयर बाजार में निवेश करके भी इस दौरान लाभ अर्जित होगा। बता दें कि स्वर्ण और चांदी के धातु में निवेश करना भी इस दौरान शुभ होगा।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धनतेरस के दिन एक अन्य शुभ संयोग तीन ग्रहों से मिलकर भी बन रहा है। जी हाँ, बता दें कि इस दिन सूर्य, मंगल और बुध ग्रह धनतेरस के दिन तुला राशि में गोचर करेंगे। बताना चाहेंगे कि बुध और मंगल मिलकर एक धन योग का निर्माण करते हैं। वहीं सूर्य और बुध की युति से बुधादित्य योग का निर्माण होगा। इस योग को राजयोग की श्रेणी में भी रखा गया है। वहीं दोस्तों, यह योग तुला राशि में बन रहा है, जो जो कि व्यापार की कारक राशि मानी जाती है। बताना चाहेंगे कि मंगल और बुध की युति को व्यापार के लिए बहुत शुभ माना जाता है। इसीलिए कारोबारी इस दिन निवेश करके या फिर नए व्यवसाय का आरंभ करके आने वाले समय में आर्थिक रूप से सशक्त बन सकती हैं। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे, धनतेरस के दिन खरीदारी करने का शुभ योग दोपहर दो बजकर बीस मिनट से लेकर तीन बजकर पैंतालीस मिनट तक है। साथ ही साथ इस दिन शुभ लग्न शाम छः बजकर अठारह मिनट से शुरू होकर रात आठ बजकर चौदह मिनट तक है। बता दें कि धनतेरस के मौके पर पूजा के लिए शुभ मुहूर्त शाम को बन रहा है। जी हाँ, बता दें कि विशेष फल प्राप्ति के लिए प्रदोष काल व वृष लग्न में शाम छः बजे से रात्रि आठ बजे तक पूजा करना श्रेयस्कर है। पूजा में मन और साधन की शुद्धता का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, बता दें कि यह सारे ही संयोग एक बड़ा महासंयोग बना रहे हैं। साथ ही साथ धनतेरस के दिन अरबपति योग बनने के कारण इस दिन से इस दिन से देवी महालक्ष्मी जी की विशेष कृपा कुछ राशि वालों पर बन रही है, जिससे कि अब इन राशि वालों का जीवन पूरी तरह से पलटने वाला है। दोस्तों, आज इस video में हम आपको इन्हीं राशि वालों के बारे में बताने जा रही हैं, तो आपसे अनुरोध है कि video को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ video को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी भी ज़रूर लिख दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बता दें कि धनतेरस के इस शुभ संयोग में इन राशि वाले लोगों को अब अचानक से लाभ प्राप्त होने वाला है। जी हाँ, बताना चाहेंगे कि इस दौरान कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलने के योग बन रही हैं। घर परिवार में सुख शांति आपके बनी रहेगी। कोई बिगड़ा कार्य भी आपका बनेगा। इस दौरान संतान की सफलता से आपका मन हर्षित रहेगा। जी हाँ, बता दें कि किसी बड़े कार्यक्रम में आप सम्मानित हो सकते हैं।
शिक्षा तथा प्रतियोगिता में सफलता की आपको प्राप्ति होगी। राजनीतिज्ञों के लिए भी यह समय बेहद ही ज़्यादा शुभ रहेगा। किसी बड़े समारोह में पुरस्कृत भी आप हो सकते हैं। इस दौरान संतान की सफलता से आपका मन हर्षित होगा। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशि वालों से माता लक्ष्मी जी अब अत्यंत प्रसन्न रहने वाली है। और दोस्तों, माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा इस राशि वालों पर अब देखने को मिलेगी। और दोस्तों, माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा इन राशि वालों पर अब देखने को मिलेगी। बताना चाहेंगे कि यह राशि वाले धनतेरस और दिवाली के बाद अपने जीवन में दिन दुनी और रात चौगुनी तरक्की करने वाली हैं और माता लक्ष्मी जी की खास कृपा से इनका जीवन अब पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि जो भी परेशानियां, जो भी दुख, कष्ट और संकट आपने अपने जीवन में अभी तक देखे हैं, माता रानी की कृपा से अब वह सब आपके दूर हो जाएंगे। जी हाँ, इसके साथ ही साथ दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि जिन जिन लोगों ने भी आपके साथ गलत किया है, जिन जिन लोगों ने भी आपको धोखा दिया है, उन सब को अब माता रानी स्वयं दंडित करने वाली है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि अब आपकी राशि के लोगों के जीवन में धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। जी हाँ, परिवार के साथ अच्छा समय आपका बीतेगा। प्रत्येक कार्य में आपको इस दौरान सफलता प्राप्त होगी। आपका स्वास्थ्य सुखद और उत्तम बना रहेगा। संतान की सफलता से आपका मन हर्षित होगा। राजनीति से संबंधित जातक इस दौरान लाभान्वित होंगे। इस दौरान धन का आगमन आपके घर पर होगा। शिक्षा तथा प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता की आपको प्राप्ति होगी। इस दौरान कोई नया कार्य भी आप शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त होगी। बता दें कि इस दौरान कोई रुका हुआ या अटका हुआ पैसा भी जल्द आपको वापस मिलेगा। किसी से किसी भी तरह का कोई विवाद आप बिल्कुल भी ना करें। अपनी वाणी पर जितना हो सके आप संयम रखें और क्रोध करने से बचें। दोस्तों, ये नवंबर का पूरा ही महीना आपके लिए बहुत ही लाभदायक है और इसकी शुरुआत अब धनतेरस के दिन से हो चुकी है। दोस्तों, इस दौरान किसी से भी ज़्यादा आप लगाव ना रखें। धार्मिक यात्रा एवं आध्यात्मिक उत्कर्ष की आपको इस दौरान प्राप्ति होगी। कुछ नया और विशेष तौर पर गृह कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। धन का आगमन भी आपके पास होगा। सरकारी कार्य आपके बनने लग जाएंगे। किसी नए व्यापार की योजना भी आपके लिए बनेगी।
यश तथा प्रतिष्ठा में भी आपके इस दौरान वृद्धि होगी। हालांकि दोस्तों, कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी भी सावधानियां हैं जिन्हें आपको इस दौरान ध्यान में रखना है। जैसे कि दोस्तों, आपको बता दें कि धनतेरस के दिन ना तो आप किसी को उधार दें और ना ही आप किसी से उधार लें। इस दिन उधार लेने और देने वाले दोनों ही लोगों को पैसों की तंगी का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि धनतेरस के दिन स्टील, कांच या प्लास्टिक की चीज़ें या बर्तन आप बिल्कुल भी ना खरीदें या राहु और शनि से संबंधित होते हैं और धनतेरस के दिन इनकी खरीदी करना दुर्भाग्य को बुलावा देता है। दोस्तों, यदि सोने, चांदी, तांबा, पीतल के बर्तन भी अगर आप खरीदें तो घर में लाते समय उनमें मिठाई, चावल आदि भर लें। धनतेरस के दिन घर में खाली बर्तन लाना शुभ होता है। दोस्तों, बता दें कि धनतेरस के दिन धन के देवता कुबेर, माता लक्ष्मी जी, भगवान धन्वंतरी और यमराज की पूजा की जाती है। लेकिन दोस्तों, हमेशा याद रखें कि कांच या प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनी मूर्तियों की पूजा ना करें। धनतेरस के दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे के सामने गलती से भी दोस्तों जूते चप्पल बिल्कुल भी ना रखें। सुबह से ही घर के दरवाजे और सामने की जगह को धोकर आप साफ कर दें। धनतेरस और दिवाली को दिन के समय गलती से भी नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से घर में नकारात्मकता आती है। दोस्तों, धनतेरस के दिन चाकू, कैंची जैसी कोई भी नुकीली चीज़ भी आप बिल्कुल भी ना खरीदें। जी हाँ दोस्तों, अब चलिए आपको हम बता देते हैं कि आखिर यह भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो आपको बता दें कि यह राशियां हैं मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, मकर राशि और धनु राशि। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।